Hello everyone, welcome to online study point. आज है 22 अक्टूबर और आज के इस वीडियो में हम 22 अक्टूबर से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। तो यदि आप लोगों को इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए, आप हमारे इस मोबाइल एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं और world geography plus Indian geography एकदम बेसिक से कवर कराई जा रही है। इस कोर्स को भी आप परचेस कर सकते हैं। 149 इसका प्राइस रखा गया है। कल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का हम क्विक रिविजन कर लेते हैं। हाल ही में वन्य जीव कार्य योजना को मंजूरी देने वाला जो पहला राज्य बना है ये है महाराष्ट्र। हाल ही में श्रीलंका ने भारत से 500 मिलियन डॉलर के एलओसी यानी कि लाइन ऑफ क्रेडिट की मांग की है। भूस्थानिक ऊर्जा मानचित्र जो कि अभी हाल ही में नीति आयोग के द्वारा जारी किया गया है और आईसीसी ने यूनिसेफ के साथ मिलकर के बच्चों के मेंटल हेल्थ के प्रति अवेयरनेस फैलाने के लिए एक तरह का समझौता किया है। दिल्ली और तमिलनाडु जो कि इलेक्ट्रिक कुकिंग के मामले में टॉप पर रहे हैं। नाटो यानी कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन, इसका मुख्यालय बेल्जियम में है। नाटो जो कि रशिया के कारण चर्चे में आया था। भारतीय अंतरिक्ष संघ के पहले अध्यक्ष जयंत पाटिल बने हैं। प्रज्ञानंद शतरंज से रिलेटेड है जो कि हाल ही में खबरों में रहे। कोरोना वॉरियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा को और आरबीआई ने SBI पर एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। राष्ट्रीय अनुसंधान विकास निगम के सीएमडी अमित रस्तोगी बन गए हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। हाल ही में किस देश में अपराध के कारण, अब ये कैसा अपराध है, तो ड्रग के बढ़ते अपराध के कारण आपातकाल की घोषणा की गई है। तो देखिए साउथ अमेरिका की कंट्री है इक्वाडोर, जहां ड्रग्स के कारण होने वाले अपराधों की संख्या में दिन ब दिन बढ़ोतरी होते जा रही है, जिसके कारण यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं गुइलेर्मो लासो, इन्होंने यहाँ 60 दिन की इमरजेंसी की घोषणा कर दी है। यहाँ और ज़्यादा पुलिस की नियुक्ति की गई है जो कि यहाँ हथियारों की जांच करेगी, पूरी तरह से यहाँ टेस्टिंग करेगी और यहाँ नशीली दवाओं की खोज करेगी कि यहाँ मतलब कि इक्वाडोर में इतनी भारी मात्रा में नशीली दवाएं कौन सप्लाई कर रहा है। यदि हम बात करें इक्वाडोर के दो पड़ोसी देशों की जो कि है पेरू और कोलंबिया। सबसे पहले मैं आप लोगों को मैप में दिखा देती हूँ। देखिए साउथ अमेरिका है और इक्वाडोर की हम बात कर रहे हैं। इक्वाडोर में ये जो ड्रग की तस्करी बढ़ रही है, ये ड्रग का आयात बहुत ज़्यादा मात्रा में होने लगा है। इसका पूरा पूरा श्रेय यदि जाता है तो इसकी दो पड़ोसी कंट्री, यहाँ जो आप देख रहे हैं पेरू और ऊपर देख रहे हैं कोलंबिया, पेरू और कोलंबिया, इन्हीं दो कंट्रीज़ के माध्यम से इस इक्वाडोर में ड्रग का आयात इसमें बढ़ोतरी हुई है। लोग ड्रग का इस्तेमाल ज़्यादा कर रहे हैं और यहाँ अपराधों की संख्या में बढ़ोतरी देखने को मिली है, जिसके कारण यहाँ के प्रेसिडेंट को यहाँ आपातकाल लगाना पड़ गया है। इक्वाडोर की यदि हम बात करें तो थोड़ा बेसिक आप ये जान लीजिए। देखिए जो इक्वेटर है यानी कि भूमध्य रेखा, ये साउथ अमेरिका के तीन कंट्रीज से गुजरती हैं। तीन कंट्रीज कौन-कौन सी हैं? एक तो यही हो गया इक्वाडोर, दूसरा हो गया कोलंबिया और तीसरा हो गया ब्राज़ील, जो कि साउथ अमेरिका का सबसे बड़ा देश भी है। यहाँ हम बात कर रहे हैं इक्वाडोर की। इसकी कैपिटल है क्विटो, करेंसी तो ये है यूएस डॉलर।
देखिए, आपातकाल की बात की जा रही है तो म्यांमार में जब तख्ता पलट हुआ था, यहाँ की जो नेता थी आंग सांग सू की, इन्हें गिरफ्तार किया गया, जिसके बाद वहाँ आपातकाल लगाया गया था। हालांकि अब तो वहाँ के सेना प्रमुख को ही वहाँ का राष्ट्रपति नियुक्त कर दिया गया है। और श्रीलंका में भी किस तरह का आपातकाल लगाया गया है? खाद्य आपातकाल, इसकी घोषणा भी हाल ही में श्रीलंका में की गई। और लेबनान की कैपिटल है जो बेरूत, यहाँ जब अमोनियम नाइट्रेट के कारण ब्लास्ट हुआ था तब वहाँ आपातकाल लगाया गया था। फिलहाल हम बात कर रहे हैं कि यहाँ ड्रग तस्करी या ड्रग से होने वाले अपराध है जो, इसकी संख्या में बढ़ोतरी हो रही है, जिसके कारण इक्वाडोर गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ इमरजेंसी लगा दी गई है। अगला क्वेश्चन है, सॉरी मैंने कल आप लोगों से दो इंपॉर्टेंट सवाल पूछे थे। पहले का राइट आंसर वेस्ट बंगाल और दूसरे का राइट आंसर हिमाचल प्रदेश था। आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में किस देश ने पहली बार भारत को ट्रॉइका प्लस मीटिंग के लिए इनवाइट किया और केंद्र सरकार ने केंद्रीय विश्वविद्यालय की मंजूरी ये कहाँ दी है? इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने एक बार फिर से पनडुब्बी की नई बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया है? तो पनडुब्बी की ये जो नई बैलिस्टिक मिसाइल रही, इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है नॉर्थ कोरिया यानी कि उत्तरी कोरिया के द्वारा। तो यहाँ से जो मिसाइल दागी गई है, वैसे ये दागी गई है जापान के तट से, और ये जो दागी गई मिसाइल है ये 60 किलोमीटर की अधिकतम ऊंचाई पर जा सकती है और साढ़े चार सौ यानी कि 450 किलोमीटर की दूरी तक ये भेद सकती है। ये है इसकी खासियत। और उत्तरी कोरिया इसके पहले भी एक पनडुब्बी मिसाइल का परीक्षण कर चुका है, जिसके कारण इसके पड़ोसी देश के साथ तनाव भी देखने को मिला था। हालांकि यदि आप मैप में देखेंगे तो नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया दोनों को विभाजित करने वाली जो रेखा है, इसे आप 38वीं समानांतर रेखा या 38 पैरेलल लाइन के नाम से जानते हैं। और नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया के बीच में जिस तरह का टशन चलता है ये आप लोगों को मालूम ही है। ठीक है, यदि हम बात करें नॉर्थ कोरिया की, इसकी कैपिटल है प्योंगयांग, करेंसी तो ये है नॉर्थ कोरियन वॉन। यदि आप current से रिलेट करेंगे तो हाल ही में आईओसी यानी कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा नॉर्थ कोरिया को बर्खास्त भी किया गया है। यदि आप फर्स्ट टाइम चैनल को विजिट कर रहे हैं तो चैनल को आप पहले तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आप लोगों को हमारे सभी नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अगला क्वेश्चन है, विश्व खाद्य सुरक्षा सूचकांक यानी कि ग्लोबल फूड सेफ्टी इंडेक्स जो कि हाल ही में जारी किया गया, इसमें भारत की क्या रैंकिंग रही है? तो इसमें भारत को स्थान दिया गया है 71। मतलब कि ये जो इंडेक्स है किस बेस पर रिलीज किया जाता है? तो देखिए, पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि 113 देशों के बीच में ये सर्वे किया गया कि इन देशों में खाने की उपलब्धता ये कैसी है, क्वालिटी कैसी है और किस तरह का यानी कि खाद्य सुरक्षा के मामले में यदि देखा जाए तो किस तरह की व्यवस्था इस देश में है। 113 देशों के बीच में भारत को 71वां रैंक मिला है। पड़ोसी कंट्रीज की यदि हम बात करें तो पाकिस्तान 75वें में, श्रीलंका 77वें में और नेपाल 79, बांग्लादेश को 84 स्थान मिला है। तो इसमें टॉप थ्री कंट्रीज कौन कौन सी है? आयरलैंड, ऑस्ट्रिया और ब्रिटेन।
और ये जो इंडेक्स जारी किया गया है इकोनॉमिस्ट इम्पैक्ट जो कि लंदन में स्थित है। भारत की रैंकिंग 113 देशों में इकहत्तरवीं बताई गई है। इस क्वेश्चन में बात की जा रही है रैंकिंग की, तो ऑप्शन भी मैंने कुछ ऐसे सेट किए हैं, लेकिन यहाँ मैं बोल कर नहीं बताऊंगी, यहाँ मैंने ऑलरेडी आप लोगों के लिए लिख रखा है। जैसे कि आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक, इसमें भारत को 121वां स्थान मिला है। खुशहाली रिपोर्ट यानी कि जो हैप्पीनेस इंडेक्स रिलीज किया गया, इसमें दुनिया का सबसे खुशहाल देश फिनलैंड था और इसमें भारत को एक सौ उनतालीसवां स्थान मिला था। अच्छा, फिर नेक्स्ट यदि हम बात करें तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स यानी कि अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक, इसमें भारत को कौन सा स्थान मिला है? चालीसवां। टॉप पर अमेरिका है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स, इसमें भारत को एक सौ बयालीसवां स्थान मिला है, टॉप पर नॉर्वे है। फिर यदि हम बात करें ग्लोबल पीस इंडेक्स की, तो इसमें भारत को एक सौ पैंतीसवां स्थान मिला है और इसमें टॉप पर कौन है? तो इसमें आइसलैंड दुनिया की सबसे शांत कंट्री ये बनी हुई है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स, इसमें भारत को छियालीसवां स्थान मिला है। फिर यदि हम बात करें हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत को नब्बेवां स्थान मिला है, टॉप पर जापान है। भूख सूचकांक में भारत पहले तो देखिए नाइन्टी फोर्थ पोजीशन पर था, लेकिन अब भारत की स्थिति और दयनीय हुई है। अभी रिसेंट की रैंकिंग में भारत 101 स्थान पर आ गया है। अगला क्वेश्चन है एमसीसी, जिसे आप मैरी लेबोन क्रिकेट क्लब के नाम से जानते हैं, इसने अभी हाल ही में किन दो भारतीय खिलाड़ियों को मानद आजीवन सदस्यता प्रदान की है, यानी कि लाइफ टाइम मेंबरशिप एमसीसी के द्वारा किन दो भारतीय खिलाड़ियों को प्रदान किया गया है? तो ये प्रदान किया गया है जवागल श्रीनाथ और हरभजन सिंह, यानी कि बोथ ए एंड बी को ही। तो क्रिकेट की दुनिया में इनके कंट्रीब्यूशन के लिए एमसीसी ने इन्हें सम्मानित किया है। यदि हम बात करें हरभजन सिंह की, तो इन्होंने 103 टेस्ट में 417 विकेट दर्ज किए हैं और वे खेल के इस फॉर्मेट में, यानी कि टेस्ट में यदि हम बात करें तो इस फॉर्मेट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले भारतीय खिलाड़ियों में ये तीसरे स्थान पर हैं। यदि हम बात करें श्रीनाथ की, तो ये भी भारत के प्रसिद्ध गेंदबाज रहे हैं। वनडे में 315 और टेस्ट में इन्होंने तीन सौ, सॉरी, दो सौ छत्तीस विकेट लेने का रिकॉर्ड इनके नाम है और इन्हें सम्मानित किया जाना है एमसीसी के द्वारा, मैरी लेबोन क्रिकेट क्लब के द्वारा, जो कि क्या है तो यदि देखा जाए तो क्रिकेट के नियमों का इसे संरक्षक माना जाता है। और इसी एमसीसी के इतिहास में अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला ये कौन है? क्लेयर कोनोर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जम्मू कश्मीर सरकार ने किस देश की सरकार के साथ औद्योगिकीकरण के लिए समझौता किया है, यानी कि इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए? तो देखिए हाल ही में समझौता जम्मू कश्मीर और दुबई की सरकार के बीच किया गया है। अभी है क्या औद्योगिकीकरण? तो देखिए दुबई ये तो इसीलिए जाना जाता है, दुबई की बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स आप लोगों ने देखी ही होगी। तो भारत क्या चाहता है, मतलब कि जो जम्मू कश्मीर है ये चाहता है कि दुबई जिस तरह से डेवलप किया है, जिस तरह से वहाँ औद्योगिकीकरण का विकास हुआ है, सेम उसी तरह से जो विकास है ये जम्मू कश्मीर में ही जम्मू कश्मीर में भी देखने को मिले और इसके लिए जम्मू कश्मीर की सरकार और दुबई की सरकार ने एक तरह का समझौता कर लिया है, जिसके तहत यहाँ औद्योगिक park, IT tower, medical college और भी कई तरह की व्यवस्थाएं की जानी हैं। दुबई की यदि हम बात करें तो देखिए ये यूएई के अंतर्गत आता है। यूएई जिसे आप यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के नाम से जानते हैं। तो मैं आप लोगों को बता दूं, यहाँ जो टर्म है एमिरेट्स, इसमें टोटल सात स्थानों को जगह मिली है। मतलब कि एक तो अबू धाबी हो गया जो कि यूएई की कैपिटल है, अबू धाबी, फिर दूसरा हो गया अजमान, फिर दुबई हो गया, फुजैरा हो गया, रस अल खैमा करके एक जगह है, इसके बाद शारजाह का आप लोगों ने नाम सुना होगा, और उम अल कुवैन करके एक जगह है। हालांकि जगह का नाम आपने नहीं याद रखना, बस ये कुल सात जगह हैं जिन्हें टोटल आप कहते हैं यूएई, यूनाइटेड अरब अमीराट्स। तो ये समझौता है दुबई की सरकार के साथ। देखिए दुबई यदि आप लोगों को याद होगा तो दुबई में ही दुनिया का सबसे ऊंचाई पर स्थित या सबसे ऊंचा झूला ये स्थापित किया गया है। जो दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ये इंडियन करेंसी को एक्सेप्ट करने वाला दुनिया का पहला एयरपोर्ट बना। अच्छा, दुबई से एक और फैक्ट, सॉरी यूएई से आप एक और फैक्ट रिलेट कर सकते हैं कि कोयले से विद्युत का उत्पादन करने वाला पहला अरब कंट्री ये यूएई ही बना है। हालांकि ये पूरा अरब कंट्री यानी कि अरब प्रायद्वीप का हिस्सा है। आप ये याद रखेंगे कि दुनिया का सबसे बड़ा जो प्रायद्वीप है ये अरब प्रायद्वीप ही है। हालांकि मैं आप लोगों को जो कोर्स में पढ़ा रही हूँ ये सारी चीज़ें आप लोगों के लिए मैंने कवर भी करा रखी है। अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने पूरे भारत में माइक्रो एटीएम लॉन्च करने का फैसला किया है? तो देखिए हाल ही में जो केएम है यानी कि कोटक महिंद्रा बैंक, इसने हाल ही में ऐलान किया है कि ये पूरे भारत में माइक्रो एटीएम ये लॉन्च करने जा रही है। अब माइक्रो एटीएम ये क्या है? तो जैसे आप नॉर्मली एटीएम देखते होंगे ना, तो माइक्रो कहने का मतलब है कि इससे छोटा एटीएम, यही होगा माइक्रो एटीएम। ऐसा फैसला किसने किया है? कोटक महिंद्रा बैंक ने। तो डेबिट कार्ड रखने वाले जितने भी ग्राहक हैं इन्हें Kotak Mahindra bank micro ATM का उपयोग करने का मौका मिल सकेगा। और ये एटीएम का ही एक छोटा संस्करण है जो कि एक छोटे हैंडल्ड डिवाइस है, हैंड हेल्ड डिवाइस है। ठीक है, यदि हम बात करें कोटक महिंद्रा बैंक की, तो इसकी जो स्थापना है ये कब की गई थी? 2003 में। और इसका हेडक्वार्टर तो ये है मुंबई महाराष्ट्र में। इसके एमडी सीईओ इनका नाम है उदय कोटक। उदय कोटक हालांकि एमडी सीईओ होने के साथ साथ कोटक महिंद्रा बैंक के क्या हैं, फाउंडर भी रहे हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की यदि हम बात करें तो हाल ही में SBI के द्वारा जम्मू कश्मीर के डल झील में एक फ्लोटिंग एटीएम का उद्घाटन किया गया। आईसीआईसीआई बैंक ये कार्डलेस नगद निकासी की सुविधा देने वाला भारत का पहला बैंक बना था। एचडीएफसी बैंक लगातार दुनिया का सातवां मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड बना है। और कोटक महिंद्रा बैंक, इससे आप क्या रिलेट कर सकते हैं? तो ऑनलाइन केवाईसी यानी कि नो योर कस्टमर की फैसिलिटी प्रोवाइड कराने वाला ये पहला बैंक बना है।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कोविड नाइन्टीन का डेल्टा वेरिएंट ए वाई फोर पॉइंट टू इसका पहला मामला किस देश में दर्ज किया गया है? तो इसका पहला मामला देखने को मिला है इजराइल में। अब इसे आप समझेंगे, देखिए जो इजराइल है ये दुनिया की पहली मास्क फ्री कंट्री ये पंद्रह जून को घोषित की गई थी। मतलब कि यहाँ की जो सरकार है इसने की पूरी तरह से जनता को छूट दे दी थी कि अब आप मास्क पहने या ना पहने आपकी मर्जी है, क्योंकि हमारी जो कंट्री है भैया ये पूरी तरह से मास्क फ्री हो चुकी है। मतलब कि अब यहाँ कोरोना का एक भी केस नहीं है। थोड़ा सा मैं आप लोगों को बेसिक बता दूं, जैसे कि इंडिया के मैप में आप अरेबियन सी होते हुए ये रेड सी क्रॉस करते हुए स्वेज कैनाल ये पहुंचे आप मेडिटेरियन सी, और ये जो आप देख रहे हैं ये है इसराइल। इसराइल की पॉपुलेशन उतनी ज़्यादा नहीं है, एक करोड़ से भी कम है, लगभग छियानवे लाख की यहाँ आबादी है। तो ये दुनिया की पहली मास्क फ्री कंट्री बना था। आज ये न्यूज़ मैंने इसलिए ऐड की थी कि दुनिया की मास्क फ्री कंट्री तो बन गया ये, लेकिन अब यहाँ कोरोना का एक नया वेरिएंट ये दर्ज किया गया है ए वाई फोर पॉइंट टू करके, ठीक है। जैसे कि आगे हम ऑप्शन के थ्रू भी डिस्कस कर लेंगे, फिलहाल बस मैंने एज ए न्यूज़ यहाँ कवर कर दिया है। तो यदि हम बात करें इसराइल की, इसकी कैपिटल है यरूशलेम, जो कि अल अक्सा मस्जिद के कारण चर्चे में आया था। और करेंसी हालांकि यहाँ मैंने लिख रखी है, इसका नाम है इजरायली न्यू सेकल। नए प्राइम मिनिस्टर बनाए गए हैं जिनका नाम नेफ्ताली बेनेट है। और यदि आप current से रिलेट करेंगे तो हाल ही में जो हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर ये इसराइल की यात्रा पर थे, जहां इन्होंने यरूशलेम फॉरेस्ट में भूदान ग्रो पट्टिका भी, का भी अनावरण किया था, ठीक है। अब हम अदर ऑप्शन की बात करें जो कि किसी ना किसी लहर से, मतलब कि किसी वायरस के प्रकोप से गुजरी है। यदि हम बात करें चाइना की, तो यदि आप लोगों को याद होगा तो मंकी बी वायरस के कारण पहली मौत ये चाइना में ही दर्ज की गई थी। इसके अलावा बर्ड फ्लू का इंसानों में होने का पहला मामला ये भी चाइना में ही आया था। भारत की यदि हम बात करें तो देखिए व्हाइट फंगस से आंत में यानी कि इंटेस्टाइन में छेद होने का पहला मामला ये दिल्ली में दर्ज किया गया था। ब्रिटेन की यदि हम बात करें तो वायु प्रदूषण के कारण दुनिया की पहली मौत ये ब्रिटेन में दर्ज की गई थी। एक नौ साल की लड़की थी, नाम शायद मैंने आप लोगों को बताया था, एला करके नाम था लड़की का। दुनिया की ऐसी पहली मौत जो कि वायु प्रदूषण के कारण हुई थी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में तेज गेंदबाज जेम्स पैटरसन ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है, किस देश से बिलोंग करते हैं? तो ये बिलोंग करते हैं ऑस्ट्रेलिया से, जिन्होंने अभी हाल ही में संन्यास की घोषणा कर दी है। ऑस्ट्रेलिया की यदि हम बात करें, इसकी कैपिटल है कैनबरा, करेंसी है dollar, prime minister Scott Morrison है। भारत ऑस्ट्रेलिया की नेवी के बीच में ऑसिनडेक्स एक्सरसाइज का आयोजन किया जाता है। ऑस्ट्रेलिया का जो क्वींसलैंड वाला एरिया है ये ग्रेट बैरियर रीफ के कारण ये चर्चे में आया था। ऑस्ट्रेलिया और नीचे तस्मानिया दोनों के बीच में बॉस स्ट्रेट है।
फिर अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ के विश्व रैंकिंग में कौन सा खिलाड़ी टॉप पर पहुंचा है? तो इनमें से जो पायस जैन है, जिनकी इमेज आप देख पा रहे हैं, ये इस रैंकिंग में पहले स्थान पर पहुंच गई है टेबल टेनिस रैंकिंग में। और इस रैंकिंग में टॉप पर पहुंचने वाले ये दूसरे भारतीय टेबल टेनिस खिलाड़ी बने हैं। इनके पहले ये उपलब्धि मानव ठक्कर ने अपने नाम की थी। तो पायस जैन की यदि हम बात करें तो ये दिल्ली के पहले खिलाड़ी हैं जो कि I T T F की वर्ल्ड रैंकिंग में टॉप पर पहुंचे हैं। अब यदि हम अदर प्लेयर्स की बात करें तो प्रज्ञानंद शतरंज से रिलेटेड है, कल इनके बारे में मैंने आप लोगों को पढ़ाया भी था। अवनी लेखरा, अभी जो टोक्यो पैरालंपिक संपन्न हुए इसमें भारत को पहला गोल्ड अवनी लेखरा ने ही दिलाया था, शूटिंग से रिलेटेड है। पीवी सिंधु, इन्होंने अभी जो ओलंपिक संपन्न हुए इसमें इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता, किससे रिलेटेड है? बैडमिंटन से रिलेटेड है। फिर अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने अयोध्या की तीर्थ यात्रा के लिए जनजातियों को पाँच हजार रुपए की वित्तीय सहायता देने की घोषणा की है? तो ऐसा फैसला भी हाल ही में गुजरात गवर्नमेंट के द्वारा किया गया है कि मान लीजिए गुजरात के जो जनजाति लोग हैं, यदि ये अयोध्या की तीर्थ यात्रा पर जाना चाहते हैं, अयोध्या वैसे राम मंदिर बन रहे हैं, भगवान राम की जन्मभूमि, तो अयोध्या के राम मंदिर दर्शन के लिए यदि वे जाना चाहते हैं तो वित्तीय सहायता के रूप में पाँच हजार रुपये प्रोवाइड कराएगी। और ये जो पूरा फैसला है ये सबरी धाम आश्रम में आयोजित एक सभा में किया गया। अब ये जो सबरी धाम आश्रम है ये गुजरात के डांग जिले में ही स्थित एक तीर्थ स्थल है जो कि भगवान राम से जुड़ा हुआ है। अब ये कैसे जुड़ा हुआ है तो आप लोगों ने रामायण तो देखी ही होगी, नहीं भी देखी होगी तो अपनी दादी नानी के मुंह से माता सबरी के बारे में ज़रूर सुना होगा। माता सबरी जिन्हें इनके गुरु का आशीर्वाद था कि बस इन्हें सेवा करती रहनी है, भगवान इन्हें एक दिन ज़रूर दर्शन देंगे। और माता सबरी ने अपना पूरा जीवन समाप्त कर दिया भगवान श्री राम के इंतज़ार में। आप लोगों ने देखा भी होगा, बेर डेली वो तोड़ती थी, फूल बिछा करके उनका इंतज़ार करती थी। इनका जो सेवा भाव था, बाद में भगवान श्री राम जब माता सीता को ढूंढने के लिए निकलते हैं ना, तब ये इसी सबरी धाम पहुंचते हैं, मतलब कि अब जो सबरी धाम हो गया है इस जगह पर पहुंचते हैं और इन्हें दर्शन देते हैं। तो उन्हीं की याद में ये जो सबरी धाम है, है ना, इसी सबरी धाम में अब ये फैसला किया गया है कि जो भी जनजाति लोग, क्योंकि माता सबरी ये भी एक जनजाति ही थी, मैंने कहा ही है, ये एक भीलनी थी, जो भी मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम की जन्म स्थली अयोध्या जाना चाहते हैं, दर्शन करना चाहते हैं, तो पाँच हज़ार रुपये की वित्तीय सहायता ये गुजरात गवर्नमेंट प्रोवाइड कराएगी। गुजरात की यदि हम बात करें, राजधानी है इसकी गांधीनगर। देखिए मुख्यमंत्री गुजरात के बदल दिए गए हैं, मतलब कि अभी हाल ही में बदले गए हैं, भूपेंद्र पटेल ये बन गए हैं गुजरात के नए मुख्यमंत्री। और अच्छा, नीमा बेन आचार्य, इनका नाम अभी चर्चे में था, जो कि गुजरात विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष भी बनी हैं। ठीक है, और आप क्या रिलेट कर सकते हैं, तो यूनेस्को के द्वारा भारत में अब टोटल चालीस वर्ल्ड हेरिटेज साइट हो गए हैं, जिसमें कि चालीसवां है गुजरात का ही धौलावीरा। ठीक है, फिर हम कुछ रैंडम रिवीजन कर लेते हैं। आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने की। पंजाबी भाषा की लिपि ये है गुरुमुखी। और भारत की पहली महिला शासिका रजिया सुल्तान थी, इल्तुतमिश की पुत्री।
नाइनटीन थर्टी नाइन में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना सुभाष चंद्र बोस ने की। स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम मूल शंकर था और सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक को माना जाता है। मैंने कल आप लोगों से जो सवाल पूछा था इसका राइट आंसर वाराणसी था। आप लोगों के लिए आज का सवाल है, भारत 2022 के लास्ट तक किस देश के साथ फ्री ट्रेड अग्रीमेंट करने जा रहा है? इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। वीडियो यदि पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.